नमस्कार दोस्तों। दर तीन दवाओं का कॉंबिनेशन होता है। कोलेस्ट्रॉल को LDL या Low Density Lipoprotein कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। और Good Cholesterol को HDL या High Density Lipoprotein कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। इसके अलावा रोसुमैक Gold Capsule Triglycerides के लेवल को भी कम करता है। Triglycerides fat की ही एक टाइप है जो बलड में पाई जाती है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे धीरे कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है। जिसकी वज़ा से नसों में बलड का सर्कुलेशन कम होने लगता है। पढ़ने का और लक्वा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी डॉक्तर रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रोसुमैक गोल्ड कैपसूल की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में रोसुमैक गोल्ड कैपसूल की वज़ह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे सिर्दर्ध होना, बध़जमी होना, शरीर में कमजोरी वठकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्स होना और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। रोसुमैक गोल्ड कैपसूल की वज़ह से बलड़ शुगर लेवल अधिक हो सकता है। रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को लेते समय आखों या त्वचा में पीलापन होना, भूक कम लगना, पेट में दर्द होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आधि साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों को तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। क्योंकि ये लक्षन रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं। रैब्डोमायोलिसिस एक ऐसी कंडीशन है, जिसमें मानस्पेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। मानस्पेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वज़ा से मानस्पेशियों से मायोगलोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है जो बलड में मिल जाता है जिसकी वज़ा से किड़नी भी डैमेज हो सकती है वैसे रैब्डोमायोलिसिस होने की संभावना बहुत ही कम होती है लेकि रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है। रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को लेने के बाद आपको कम से कम आधे घंते तक लेटना या सोना नहीं चाहिए। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। रोसुमैक गोल्ड कैपसूल की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। इसलिए यदि आपकी सरजरी होने वाली है या आपको दान्त निकलवाना है तो आपको रोसुमैक गोल्ड कैपसूल के बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि रोसुमैक गोल्ड कैपसूल खून को पतला करता है जिसकी वजह से ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। जैसे एसिकलोफिनेक, डाइकलोफिनेक, आईबोप्रोफेन और निमसुलाइड आधी दवाओं के साथ भी रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को लेना रेकिमेंड़ नहीं होता है। शरीर में प्लाटलेट्स कम होने पर, पेट में अलसर होने पर, पेट में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, हीमोफिलिया होने पर, ब्रेन हेमरेज होने पर और लिवर की कोई बीमारी होने पर रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को लेना रेकिमेंड़ नहीं होता है। Rosumac Gold Capsule को लेते समय आपको شрाब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योगी Rosumac Gold Capsule के साथ शराब का सेवन करने की वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का वा लिवर डैमेज होने का जोखिम अधिक हो जाता है. रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को लेते समय आपको लिवर के स्वास्थे को मौनिटर करते रहना चाहिए। इसके लिए आपको हर छे महीने में लिवर फंक्शन टेस्ट को करवाते रहना चाहिए। ताकि लिवर के स्वास्थे को मौनिटर किया जा सके। आपको अपने स्वास् का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए इसके अलावा आपको regular exercise करनी चाहिए और घीव ज्यादा oily भोजन को खाने से बचना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रोसुमैक गोल्ड कैपसूल का सेवन करना सुरक्षित वर रेकेमेंड़ नहीं है रोसुमैक गोल्ड कैपसूल मा के गर्प में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकता है और स्तनपान करा रही महिलाओं में रोसुमैक गोल्ड कैपसूल मा के दूद के जरिये बच्च तक पहुंच सकता है और दूद्ध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रोसुमैक गोल्ड कैपसूल को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आ आप कमेंट करके पुछ सकते हैं